नमस्कार, आप देख रहे हैं janbhawanatimes और मैं हूं आपके साथ पारिजात। महाराष्ट्र में लाउड स्पीकर विवाद के बीच एआईएमआईएम पार्टी के सांसद इम्तियाज जलील ने एमएनएस प्रमुख राज ठाकरे को इफ्तार पार्टी का न्योता भेजा है। बताना चाहेंगे हम आपको कि इम्तियाज जलील औरंगाबाद से एआईएमआईएम के सांसद हैं और औरंगाबाद में ही राज ठाकरे ने रैली का ऐलान किया है। खास बात यह है कि एमएनएस की रैली से पहले, इसके पहले की बात है, औरंगाबाद में पुलिस ने धारा 144 लागू कर दी है। हालांकि खबर तो ये भी आई है कि कुछ शर्तों के साथ उन्हें रैली की आखिर इजाज़त मिल ही गई है। एमएनएस के नेता का कहना है कि पुलिस ने रैली आयोजित करने के लिए 15 शर्तें रखी हैं। रैली को लेकर तंज कसते हुए शिवसेना नेता संजय राउत ने कहा कि जितनी बार राज ठाकरे ने अपना मत बदला है वो पीएचडी के लिए एक अपने आप में बड़ा विषय बन गया है। वहीं बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल का कहना है कि रैली ने राज्य के लोगों के बीच काफ़ी दिलचस्पी पैदा कर दी है। महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के अध्यक्ष राज ठाकरे औरंगाबाद जाने के पहले पुणे में अपने निवास स्थान पर राजमहल पर 100 पुरोहितों का आशीर्वाद लेते नजर आए। जानकारी के अनुसार औरंगाबाद सभा के लिए निकलने के पहले मंत्रोच्चार और 100 गुरुजनों के आशीर्वाद के साथ राज ठाकरे जनसभा का श्री गणेश करना चाहते हैं। इस संबंध में महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना ने पोस्टर्स और बैनर्स भी तैयार कर लिए हैं। इन पोस्टर्स पर लिखा है कि हिंदू जननायक आदरणीय राज साहेब ठाकरे को 100 गुरुजनों का आशीर्वाद प्राप्त हुआ। इस पोस्टर पर राज ठाकरे के पुणे स्थित आवास का पता भी लिखा हुआ है। तैयारियों का जायजा लेने के लिए राज ठाकरे के बेटे अमित ठाकरे औरंगाबाद पहुंच चुके हैं। उन्होंने जनसभा से संबंधित तमाम तैयारियों की जानकारी ली है। कई मनसे नेता काफ़ी दिनों से ही औरंगाबाद में डेरा जमाए बैठे हैं। अमित ठाकरे ने तमाम नेताओं से मुलाकात करके जनसभा को सफल बनाने के लिए सभी तैयारियों को अच्छे ढंग से करने की बात कही है। इसके अलावा इस सभा में कितने लोग आने वाले हैं, उनके बैठने की व्यवस्था क्या होगी और दूसरी जो ज़रूरी जानकारी उन्होंने ली। अमित ठाकरे की मौजूदगी में 200 युवा विद्यार्थी सेना में भी शामिल होंगे। राज ठाकरे की सभा से औरंगाबाद महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना को और भी मजबूती मिलने वाली है। राज ठाकरे नगर मार्ग के माध्यम से औरंगाबाद जाएंगे। अहमदनगर महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना कार्यकर्ताओं की तरफ से छत्रपति शिवाजी महाराज के पुतले के पास उनका स्वागत भी किया जाएगा। इस समय राज ठाकरे के साथ मनसे कार्यकर्ताओं का एक बड़ा काफिला भी साथ-साथ चलेगा। एआईएमआईएम के सांसद इम्तियाज जलील से राज ठाकरे को इफ्तार पार्टी का निमंत्रण मिलने के बाद अब इस बात पर भी सबकी निगाहें टिक गई हैं कि आखिर राज ठाकरे इस निमंत्रण को स्वीकारेंगे या नहीं। इस मुद्दे पर इम्तियाज जलील का कहना है कि हमें किसी धर्म से कोई आपत्ति नहीं है, हम पार्टी की विचारधारा का विरोध करते हैं। हमने इसके पहले कांग्रेस और एनसीपी का भी विरोध किया है। कानून से बड़ा कोई नहीं है। सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए आदेशों का पालन सरकार को अवश्य करवाना चाहिए। हमें न्यायालय और पुलिस पर पूरा विश्वास है। शहर में अमन और शांति बनी रहे, यही हमारा प्रयास है। मिलते हैं अगले अपडेट के साथ। देखते रहिए janbhawanatimes. नमस्कार।